हाई गाईज वेलकम बैक टू माई चैनल इस दिसना देवतवाल व्लॉग चैनल तो फ्रेंड्स आज का जो व्लॉग है वो मेरी मौर्निंग रूटीन से स्टार्ट है और आफ्टरनून में खतम हो जाएगा तो यहां देखिए साड़े छे हो रहे थे मौर्निंग के और मैंने ब्रेकफास्ट वगरा बनाने के लिए मौर्निंग में बहुत ही जादा बीजी शिडियूल हो जाता है तो वीडियो बना पाना बहुत मुश्किल हो जाता है लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि क्यों ना वीडियो बना लिया जाए और मैं यहां पर बच्चों के लिए ब्रेकफ कर रहे थे लंच बना रही हूं तो गाइस मॉर्निंग में इतनी ठंड होती है ना कि मतलब क्या ही बताए और पंजाब जासे एरिये में जैसे चंडीगर में मैं रहती हूं तो वहां बहुत ही जादा ठंड पड़ती है मॉर्निंग में तो मैंने शॉल दो स्वेटर देख सकते यहां मैंने कितना कुछ पहना हुआ है और उसके बाद मैं अपने काम में लग गई हूं सुबह मौने में उठने का मन तो नहीं करता है बट बच्चों को स्कूल भेजना होता है तो उठना ही पड़ता है यहां मैंने बच्चे को लंच बोक्स पकड़ा दिया है और यह तैय जाएंगे तो बच्चे स्कूल टाइम से चले जाते हैं तो अपना भी थोड़ा सा होता है कि चलो बच्चे बच्चे को स्कूल टाइम से भेज दिया है तो यहां देखिए आप उनकी वैन भी आ चुकी है और बस वैन के आते यह अपना फटा-फट चले जाते है तो साथ यह बज़े का टाइम मैंने आपको दिखाया था तो अब हो रहे थे सवा साथ यह साथ बीस का टाइम हो रहा था बस उसके बाद मैं लेटी नहीं उसके बाद मैं तुरन थी अपना क्लीनिंग प्रोसेस में लग गई कि जितना लेट करूंगी उतना ही लेट होगा इस वज़े कि इसको मैं घर के ही लिए ही उसकर लेती हूँ बाहर का जाड़ो मेरा अलग था जो कि आपने देखा उसके बाद मैंने अपना पोचा वगरा लगा दिया वाइपर से ही मैं लगाती हूँ मेरे को इसी से कमफर्टेबल लगता है और उसके बाद बस मैं नहा के आ गई थी प मैं पूजा पाट करने जा रही हूँ इस वज़े से मैंने बोला नहीं था टाइम देखी हो रहा है 9 बजने में 10 मिनट और मेरे पूरे घर का काम खतम हो चुका था यहां मैं आ गई हूँ लड़ू को पाल जी के पास अपने मंदिर में आ गई हूँ और यह देख सकते हैं आ तो अभी सनान नहीं करवाया है लड़ू को पाल जी को यह देखिए ड्रस मैंने ही बनाई थी इनकी तो यहां मैं सनान कराने जा रही थी बट मैंने इनको पूरा दिखाया नहीं है क्योंकि दो बारी मेरा कैमरा बंद हो गया था मैंने सोचा काना जी नहीं चाहते कि मुझे जनाते वे दिखाएं इसलिए फिर मैंने शूट नहीं किया और यहां देखिए मैंने इनको निला दिया है इनको मैं अपना इनका शीशा दिखा रही थी और यह कर लीजिए आप भी मेरे लड़ू गोपाल जी के दर्शन तो सब मिलके बोलिए राधे राधे देखिए कितन पूरा दिन अच्छा बीटता है मतलब अच्छा लगता है तो मैंने सारा घर का काम खतम करने के बाद बच्चों को स्कूल बेजने के बाद अपना मंदिर की मैंने पूजा पाड़ करनी शुरू कर दी थी और यहां मेरी पूजा हो चुकी है ज्यादा लंबा कोई मैं मंतर पूजा आप नहीं करती हूं अपना जैसे मुझसे बनता है मैं वैसे पूजा कर लेती हूं यहां मैंने इतर लिया है मेरे काना जी का और सारे देवी देवताओं पे मैं इतर लगाती हूं उनको थोड़ा सा काना जी को तो मैं सनान करा देती हूं बट सारी जो देवी देव करूंगी उससे और जो बची गा उसको मैं तुलसी माता की पौदे में डाल देती हूं तो यहां मैं लड़ु को पाल जी का भोग तयार कर रही थी तो हस्बन पीछे से मुझे पता ही लगा कब आ गया है मत्था वगरा टेकने वह भी शूट हो गया है तो फिर मैंने देखा कि और फिर मैं आप लोगों से मिलती हूं यहां देखिए मैं थोड़ा सा पर लड़ु को पाल जी को भोग लगाने आ गई थी और उनको मैं बड़े प्यार से भोग लगा रही थी बहुत ही क्यूट लगते है मुझे ना देखिए मूँ पे जब लग जाता है तो उनका मूँ मैं साफ करती हूं प्रिगाइज मैं आ गई थी किचन में हजबन के लिए चाय और ब्रेकफास बनाने के लिए तो यहां मेरा साग गरम हो रहा है और यह देखिए साग मैं गरम कर रही थी उसके बाद मैंने इनके लिए ब्रेकफास्ट रड़ी कर दिया था और अहां देखि बीबाद में बहुत हसी आई देखे मैं देख रही थी देखे मैंने सोचा पता नहीं का क्या इंड़ों कुछ बहुत हो नहीं दिया इस वजह से मैं कहरे थी कह रहा हूं है बस फिर मैं इनका ब्रेकफास पर बनाने लग गई थी और ब्रेकफास तो खैर वो कर रहे थे बट ल तो गाईज यहां पर आप देख सकते हैं धूप कितनी जादा लाइटा रही है बहुती लाइटारी है धूप क्या कैसे मदीन कर रहा है पर अच्छे जो देखो वह देखे जहां बॉटल है उपर में उपर में धूप आ रही है और अब आज तेज धूप नहीं है इस वज़े से धूप इतनी अच्छी यहां पर रूम में आने वना बहुत यह अच्छी धूप आती है और यहां कभी मेरा सारा काम हो चुका है जैसे कि मैंने को दिखाया था चलिए तो मैं आपसे मिलती हूं तो गाइस कैसे हैं आप सब आज मैं कितनी देर बाद आप लोगों से मिली हूं और आप लोगों के साथ अब रूबरू हूई हूं तो अभी फिलहाल मेरा breakfast नहीं हुआ है हजबन जा चुके हैं और उनका लंच मैंने अभी अब भी पैक किया है जैसे कि आपने देखा और बस छोटे मोटे काम तो चलते ही रहेंगे लेकिन आज मैंने काम बहुत जल्दी खतम कर लिया है अभी टाइम हो रहा है दस वज रहे हैं और ठंद मुझे लग रही है देखिए आज मैंने मोटा कुर्टा पहना है देख सकते बेट्जू दूप है तोब देखी सकते हो की दूप आ रहे हैं देख सकते हो आप मदलब यहां से तो नहीं दिख रही तोड़ा सा लाइट पड़ रही है लेका धूप बहुत जाद लाइट आ रही है चुट Sum मुझे बहुत है अभी भी पट सोच रही हूँ होगा के नहीं होगा और फ्रेंट्स आज में कितनी देर बाद आप लोग उसे मिली हूँ मरलब फेस टू वेसे तो मैंने आपको कैमरे में दिखाया ही है कि मैंने क्या-क्या अपना रूटीन किया है तो दस बज गए है और जल् कि बच्चे आचुके हैं इसने अपनी ड्रस चेंज कर ली है और यह अपनी ड्रस लेके जा रहा है तो बस अब इनको खाना खिलाना रहा है सब कुछ अब चलता रहेगा तो फ्रेंट्स छोटा सा एक रूटीन मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है कि अर्ली मॉर्निंग कि दो ऐसे सकल टो यही काम है तो मैं ऩर्ष कहीं चली गई थी आफ उप हों कि मत्रैक्टा पाने से इवे जांने एफ दे ट्रौक हम मुझे हों औरहे हैं ऊब यह पता था कि बच ने आजाए घर पे क्यूंकि टाइम का हो रहा था इस तो यह मैं गई थी जल्दी कि उनके आ जाओंगी तो बस इनके लिए बना रही हूं मैं खाना अगरा तो फ्रेंड्स मुझे बताईएगा जरूर कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा और अच्छा लगता है तो प्रीस मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेर जरूर कीजिएगा और साथ ही में जो बैल आइकन है उसे प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके तो फ्रेंड्स मैं मिलती है आप से नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर एंड राधे राधे